Okay, so hello guys, welcome. This is the first lecture, पहला लेक्चर है और इस लेक्चर में हम लोग ये जानने की कोशिश करेंगे कि options की थ्योरी क्या है, फ्यूचर्स की थ्योरी क्या है, फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट्स किसे कहते हैं, डिफरेंट टाइप के कॉन्ट्रैक्ट्स किसे कहते हैं। एंड इस लेक्चर में हम लोग बेस बनाने की कोशिश करेंगे कि जिससे कि हमारे आगे आने वाले क्लासेस में हमें सारी मदद मिलेगी। सो, इस लेक्चर में हम लोग मेनली तीन चीजों का डिस्कशन करेंगे। फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट क्या होता है, फ्यूचर्स कॉन्ट्रैक्ट क्या होता है, एंड then हम लोग options का इंट्रोडक्शन करेंगे। So let's start the video. इस वीडियो को स्टार्ट करने के लिए हम लोग एक एग्जाम्पल को लेते हैं। सपोज एक सिंपल एग्जाम्पल हम लोग लेते हैं। ओके, सपोज आप किसी शॉप पर जाते हो, कोई शॉपकीपर है, आप किसी शॉप पर जाते हो, ये ये शॉप है, इसका शॉपकीपर है, सपोज ये ओनर ऑफ द शॉप है, ठीक है, इसका शॉपकीपर है। आप सपोज इसके पास जाते हो एंड लेट सपोज ये शॉप जो है ये सपोज आयरन की शॉप है, यहाँ पे लोहा मिलता है, सपोज आयरन शॉप है, यहाँ पे लोहा मिलता है। आप यहाँ पे जाते हो इस शॉप पे एंड आप शॉपकीपर से कहते हो कि यार मुझे वन टन लोहा चाहिए, एक टन मुझे लोहा चाहिए। आप शॉपकीपर से कहते हो वन टन आयरन, ठीक है, वन टन आयरन। तो शॉपकीपर बोलता है ओके ठीक है डन, कोई दिक्कत नहीं है, शॉपकीपर शॉप पर है। बट आप इससे कहते हो कि भाई मुझे आज नहीं चाहिए, I need one ton iron thirty days from now, आज नहीं चाहिए मुझे, एक महीने बाद चाहिए, आफ्टर थर्टी डेज। सपोज आपने ये कहा कि आफ्टर थर्टी डेज चाहिए, तो शॉपकीपर कहता है ओके ठीक है। सपोज अभी लोहे का प्राइस चल रहा है मार्केट में, लेट सपोज sixty eight rupees पर टन लोहे का प्राइस चल रहा है, sixty eight, let suppose लोहे का प्राइस चल रहा है sixty eight thousand per ton, sixty eight K per ton, let suppose. अब आप ये डिस्कशन हो गया कि ठीक है सिक्सटी एट थाउजेंड पर टन के बेसिस पे लोहा चाहिए। आपने कहा कि ओके, बट आप थर्टी डेज बाद ले रहे हो तो शॉपकीपर कहेगा यार थर्टी डेज में थोड़ा बहुत तो प्राइस ऊपर चला जाएगा या नीचे जाएगा, कहीं पे भी हो सकता है। शॉपकीपर कहेगा कि भाई मुझे इसके लिए I need, मुझे यार सिक्सटी नाइन थाउजेंड रुपीज चाहिए, तब इस रेट से मैं तुम्हें देने के लिए रेडी हूँ। तो आपने कहा कि ओके ठीक है, फेयर इनफ। अब आप ये लोहा खरीदने क्यों गए हो? क्योंकि आपको लगता है कि यार लोहे का प्राइस मार्केट में ऊपर जाने वाला है, तो आप आज ही रेडी हो जाते हो कि चलो ठीक है वन रुपीज पर केजी एक्स्ट्रा देने में कोई प्रॉब्लम नहीं है, वन रुपीज पर केजी एक्स्ट्रा देना यानी एक हजार, वन टन मतलब वन थाउजेंड केजी, तो एक टन के लिए एक रुपए पर केजी एक्स्ट्रा देने में मतलब एक टन के लिए हजार रुपए एक्स्ट्रा देना चलेगा। तो आप कहते हो ओके फेयर इनफ, ठीक है।
Agreed, both parties have agreed, okay, both parties have agreed and agreement done हो गया। एंड एग्रीमेंट डन होने के बाद एक कॉन्ट्रैक्ट लिखाया, एक कॉन्ट्रैक्ट लिखाया पेपर पे। उस कॉन्ट्रैक्ट में कई चीजें लिखे गई, दुनिया भर की बातें लिखी गई। उसमें एक बात लिखा गया कि यार ये कॉन्ट्रैक्ट हो रहा है वन टन लोहे के लिए, ठीक है, वन टन लोहे के लिए कॉन्ट्रैक्ट लिखा जा रहा है। Contract is being written for one ton iron and price जो होगा वो होगा सिक्सटी नाइन के, ठीक है, सिक्सटी नाइन के। एंड डिलीवरी कब लेनी है? After thirty days, delivery after thirty days लेनी है। सो ये कॉन्ट्रैक्ट हो गया। इस टाइप के कॉन्ट्रैक्ट को हम लोग कहते हैं फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट, फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट। इस कॉन्ट्रैक्ट में आपने ये डिस्कशन हो गया। अब इसमें आप क्या कर रहे हो, सपोज नाइन थाउजेंड रुपीज एडवांस दे रहे हो और बाकी बचा हुआ सिक्सटी थाउजेंड बाद में दोगे। तो अब ये इस टाइप का कॉन्ट्रैक्ट फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट हुआ। अब गाइस अगर ध्यान दें आप तो इस टाइप के कॉन्ट्रैक्ट तो आप डेली मार्केट में आप करते ही हो ना। लेट सपोज आप किसी शॉप पे जाते हो, अगर लेट सपोज आपको सूट सिलवाना है, किसी शॉप पे आप जाते हो, आपको सपोज सूट सिलवाना है, एक किसी भी शॉप पे जाते हो और आपको सूट सिलवाना है, तो क्या होता है वहां पे भी तो ऐसा ही टाइप का कुछ कॉन्ट्रैक्ट होता है, राइट। शॉपकीपर आपको बोलता है कि ठीक है भाई सूट के लिए ट्वेंटी के रुपीस लगेंगे, सूट के लिए, सूट के लिए बीस हजार रुपए लगेंगे, ओके। शॉपकीपर आपको क्या कहता है, ट्वेंटी के रुपीस लगेगा सूट के लिए एंड आप आना ट्वेंटी डेज बाद आना, आफ्टर ट्वेंटी डेज बाद आना, मैं रेडी रखूंगा सूट आपके लिए, कोई दिक्कत नहीं है, राइट। आप क्या करते हो, उसमें से पांच हजार रुपए सपोज एडवांस दे रहे हो आज, और बाकी फिफ्टीन के जो है वो फिफ्टीन के जब डिलीवरी होगी तब दोगे आप। सेम टाइप की चीज यहाँ पे भी हो रही है कि आप कुछ नाइन थाउजेंड रुपीज यहाँ पे एडवांस दे दे रहे हो इस कॉन्ट्रैक्ट में, आफ्टर थर्टी डेज बाद डिलीवरी लोगे, टोटल सिक्सटी नाइन के का कॉन्ट्रैक्ट है और ये वन टन आयरन के ऊपर कॉन्ट्रैक्ट है। इस टाइप का कॉन्ट्रैक्ट आप रेगुलरली देखते होगे, राइट, डेफिनेटली इस टाइप का कॉन्ट्रैक्ट आप देखते होगे। अब देखिए, this type of contract is called a forward contract. अब हम लोग आते हैं यहाँ पे कुछ चीजें देखने की कोशिश करते हैं। अब फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट में एक प्रॉब्लम यह है कि यार what if buyer doesn't come, does not come, ये किस केस में होगा थोड़ा सा सोचिए। उस केस में होगा अगर लेट सपोज लोहे का प्राइस फॉल करके खूब नीचे चला जाता है, बहुत नीचे चला जाता है, लेट सपोज सिक्सटी, सिक्सटी नाइन के पर टन था लोहे का प्राइस या सिक्सटी एट के पर टन था, वहां से घट के सपोज प्राइस फॉल होके लेट सपोज ट्वेंटी नाइन के पर टन हो जाता है। इस केस में तो बायर आएगा ही नहीं, तो यार सेलर का लॉस। दूसरा व्हाट इफ, दूसरा case seller defaults, suppose seller ने डिफॉल्ट कर दिया थे तो, या फिर सेलर ने नहीं दिया तो, नहीं बेचा तो, तब फिर क्या होगा यार? आप क्या करोगे, केस करोगे, लड़ोगे, बट आपको तो प्रॉब्लम होगी, फिर आप, आपको सही टाइम पे लोहा मिल नहीं पाएगा, तो ये भी एक प्रॉब्लम हो, हो जाती है। तो इस टाइप के कॉन्ट्रैक्ट प्रॉब्लम्स आया करती थी, ऐसी प्रॉब्लम्स आया करती थी फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट में, क्योंकि यार ये तो एक रिटर्न एक एग्रीमेंट हो गया, बट जरूरी थोड़ी ना कि कोई आदमी माने ही इस चीज को, ठीक है, जरूरी तो है नहीं कि कोई माने। तो फाइनली ये चीज एक बार बना कि यार ये प्रॉब्लम आनी थी, इस प्रॉब्लम का सोल्यूशन गवर्नमेंट ने निकाला कि यार मैं क्या करता हूं, एक स्टॉक एक्सचेंज एस्टेब्लिश करता हूं, ठीक है, फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट को स्टॉक एक्सचेंज पे लिस्ट करो और stock exchange will make sure कि यार डिलीवरी होगी, he will make sure payment होगी, सारी चीजें। तो यही फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट जब स्टॉक एक्सचेंज पे लिस्ट हो जाता है तो इस कॉन्ट्रैक्ट का नाम चेंज होके लिखा जाता है फ्यूचर्स कॉन्ट्रैक्ट। यही फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट जब एक स्टॉक एक्सचेंज पे लिस्ट हो जाता है तो इसे कहते हैं फ्यूचर्स कॉन्ट्रैक्ट। अब गाइस ये चीज को ध्यान दीजिए कि फ्यूचर्स कॉन्ट्रैक्ट अब आपने समझ लिया, फ्यूचर्स कॉन्ट्रैक्ट कुछ नहीं होता है, एक नॉर्मल फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट। अब अगर आप शॉपकीपर के पास जा रहे हो सूट सिलवाने के लिए, आप उसको कुछ एडवांस देते हो और मान जाते हैं, वो एक आपको पर्ची देता है, उसके बदले एक रसीद देता है, और जो भी रसीद लेके जाएगा आप उससे पूछे ना शॉपकीपर से कि अगर मेरे बदले कोई और आया तो आप उसको दे दोगे, वो कहेगा रसीद लेके आना। तो जो भी रसीद का ओनर है वो है, जो भी रसीद का ओनर है उसने वो डिलीवरी ले सकता है। सिमिलरली कॉन्ट्रैक्ट में ये फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट में ये चीज होता है, सिमिलरली फ्यूचर्स कॉन्ट्रैक्ट में भी जिस पर्सन के पास कॉन्ट्रैक्ट है, जिस पर्सन के पास वो है कॉन्ट्रैक्ट, वो ही डिलीवरी ले सकता है। अब डिलीवरी के टाइम पे क्या होता है, बचा हुआ पैसा पे करना होगा और लेके जाना होगा सामान। लेकिन होता क्या है कि इस चीज को ट्रेडर्स एक्सप्लॉइट करते हैं, इस चीज को ट्रेडर्स इस चीज को एक्सप्लॉइट करते हैं। वो क्या करते हैं, सपोज आयरन का प्राइस अभी 69 के अगर फ्यूचर्स प्राइस चल रहा है, सपोज फ्यूचर्स प्राइस आयरन का इतना चल रहा है, सपोज 69 के चल रहा है, वो उन्होंने 9 के रुपीस बस डाल के फंसा लिया, बहुत कम पैसे डाल के इतना बड़ा मार्जिन चीज का ट्रेड ले लिया। इसको कहते हैं मार्जिन। इतने कम मार्जिन देके, इतना कम अमाउंट देके, इतना सा अमाउंट, इतना सा अमाउंट देकर पूरा 69 के 1000 टन लोहा फंसा, फंसा लिया। कुछ दिनों बाद सपोज मार्केट में लोहे का रेट हो गया 75 के, वो क्या करेगा, अपना कॉन्ट्रैक्ट स्क्वायर ऑफ कर देगा और टोटल 6 के का प्रॉफिट कमा लेगा इस प्रोसेस में।
ठीक है, स्क्वायर ऑफ करके कॉन्ट्रैक्ट को सिक्स के का प्रॉफिट कमा लेगा। On the other hand suppose मान लेते हैं लोहे का प्राइस सिक्सटी थ्री थाउजेंड हो जाता है, तो यार सेलर भी हो सकता है वो स्क्वायर ऑफ कर ले अपने कॉन्ट्रैक्ट को और इन दिस प्रोसेस सिक्स के का प्रॉफिट कमा ले, तो कुछ भी हो सकता है दोनों में से। So this is how market works. Market में असली डिलीवरी तक वेट नहीं करना होता है, बीच में भी ट्रेडिंग कर सकते हैं। So this is what is futures contract. Futures contract हो गया, फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट हो गया, ये दोनों चीज एकदम क्रिस्टल क्लियर हो गई होगी। अब इसी चीज पे हम लोग थोड़ा सा और आगे आते हैं। अब हम लोग जानने की कोशिश करते हैं डेरिवेटिव्स। एक टर्म आता है डेरिवेटिव्स। ये मैथ्स वाला डेरिवेटिव नहीं है, dy by D x नहीं है, डेरिवेटिव stock market वाला डेरिवेटिव होता है कि derivative is something, derivative is something that derives its value, नाम से डेरिवेटिव, ठीक है, दैट डिराइव्स इट्स वैल्यू, नाम से ही डेरिवेटिव समझ में आ रहा है, तो डेरिवेटिव मतलब derive, derives its value from an underlying asset, underlying asset. Derivatives होते हैं तीन टाइप्स के, फ्यूचर्स, दूसरा होता है ऑप्शन, अभी हम लोग पढ़ेंगे ऑप्शन क्या आ रहे हैं, फ्यूचर्स आप जान चुके हैं, और तीसरा होता है स्वैप। ये स्वैप्स जो है ये बैंकर्स वगैरह यूज करते हैं, तो अभी ये आउट ऑफ सिलेबस है, अभी इसको इसके बारे में नहीं जानेंगे बहुत ज्यादा। फ्यूचर्स एंड ऑप्शंस हम लोग इस कोर्स में जानने की कोशिश करेंगे और एडवांस टेक्निक्स जानेंगे, hedging techniques, selling techniques, buying की टेक्निक्स, सेलिंग की स्ट्रेटेजीज, मल्टीपल चीजें आप सीखेंगे। ये कोर्स के एंड तक आप लोगों को गाइस इतनी अच्छे तरीके से सारी चीजें समझ में आ गई रहेगी कि आप मार्केट के किसी भी सिचुएशन में पैसा कमाने के केपेबल हो जाओगे। बस दैट थिंग इज कि आपको प्रैक्टिस स्टार्टिंग में करनी पड़ेगी, जैसे मैथ्स में प्रैक्टिस करनी होती है वैसे यहाँ पे भी प्रैक्टिस आपको करनी पड़ेगी। सो डेरिवेटिव्स तीन टाइप के होते हैं। फ्यूचर्स के बारे में हमने समझ लिया। अब फ्यूचर में देखिए, फ्यूचर के केस में क्या-क्या चीजें थी। एक कॉन्ट्रैक्ट था जिसमें लॉट्स, जिसमें वन टन लोहे पे चीज हुआ था, ठीक है, तो वन टन जो है वो है लॉट साइज, इसको कहते हैं लॉट साइज। जैसे बैंक निफ्टी के केस में ट्वेंटी फाइव होता है लॉट साइज, निफ्टी के केस में <clears throat> पचास होता है लॉट साइज, सिमिलर फिन निफ्टी में चालीस होता है लॉट साइज। उसी तरह से इस पर्टिकुलर केस में वन टन है lot size. Thirty days from today, ये डेट हुई, आज की डेट सपोज ट्वेंटी फाइव जून है, तो थर्टी डेज लेटर क्या हो जाएगा, ट्वेंटी फाइव जुलाई हो गया, फिर ट्वेंटी फोर जुलाई सपोज हो गई। तो ये जो होती है इसको कहते हैं एक्सपायरी डेट। एक्सपायरी के बाद कॉन्ट्रैक्ट की कोई वैल्यू नहीं रहती है। ये किस चीज पे कॉन्ट्रैक्ट था? आयरन पे, राइट। तो आयरन को कहेंगे अंडरलाइंग एसेट।
याद है फ्यूचर्स के कॉन्ट्रैक्ट की वैल्यू 69,000 थी, लेकिन आयरन का रेट तो 68 के ही चल रहा था मार्केट में। तो आयरन के रेट से ये रेट डिसाइड हो रहा है। अगर आयरन का रेट फॉल कर जाता है तो इस फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट का भी रेट फॉल कर जाएगा। समझ आया? इतनी चीजें हो गई। अब देखिए ये तीन चीजें हो गई, ये कॉन्ट्रैक्ट हुआ, ये सब चीज मिला के कॉन्ट्रैक्ट बन रहा है। अब देखिए ये सब चीज लेके कॉन्ट्रैक्ट बन रहा है। अब देखिए यहाँ पे क्या हो रहा है, इस कॉन्ट्रैक्ट में एडवांस टोटल कितना अमाउंट दिया गया था, 69,000 रुपीज चाहिए था वन टन के लिए, राइट। तो टर्नओवर जो हो गया, ट्रेड का टर्नओवर, वो 69,000 हुआ, लेकिन 9,000 ही तो एडवांस किया था, तो ये this is called as the margin required, ठीक है, मार्जिन रिक्वायर्ड है 9,000। ये चार पांच चीजें थी इस कॉन्ट्रैक्ट में। ये कॉन्ट्रैक्ट क्या है, एक डेरिवेटिव कॉन्ट्रैक्ट है जो कि अपनी वैल्यू एक अंडरलाइंग एसेट से डिराइव कर रहा है। वो अंडरलाइंग एसेट है आयरन। अब हम लोग थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं। फ्यूचर्स कॉन्ट्रैक्ट आई होप समझ में आ गया होगा, जिसको नहीं समझ में आया होगा वीडियो रिकॉर्डिंग रिकॉर्डेड है, पीछे करके देख लीजिए। अब इसी फ्यूचर्स कॉन्ट्रैक्ट में हम लोग कुछ चेंजेस करते हैं। सबसे पहले फ्यूचर्स कॉन्ट्रैक्ट के बारे में हम लोग जान लेते हैं कुछ चीजें कि लेट सपोज आयरन का प्राइस वन रुपीज पर केजी बढ़ा, वन, वन रुपीज पर केजी अगर आयरन का प्राइस, प्राइस बढ़ गया तो पर टन प्राइस कितना बढ़ेगा, वन के पर टन बढ़ेगा, राइट। तो फ्यूचर्स का प्राइस कितना बढ़ेगा, वो भी वन के से ही बढ़ जाएगा। अगर आयरन का प्राइस टेन के से बढ़ता है सपोज, तो फ्यूचर्स का प्राइस भी टेन के से बढ़ेगा। तो अगर लेट सपोज एक हम लोग ग्राफ बनाएं जिसमें यहां पे अंडरलाइंग प्राइस, अंडरलाइंग प्राइस और यहां पे सपोज प्रॉफिट या लॉस करें, तो अगर मान लेते हैं आयरन का प्राइस वन रुपीज बढ़ गया तो प्रॉफिट कितना हो रहा होगा, वन रुपीज का प्रॉफिट हो रहा होगा, राइट। अगर आयरन का प्राइस टू रुपीज सपोज बढ़ गया तो प्रॉफिट भी टू रुपीज बढ़ रहा होगा, राइट, है ना। अगर आयरन का प्राइस थ्री रुपीज बढ़ गया तो प्रॉफिट भी थ्री रुपीज बढ़ रहा होगा पर केजी, तो पर टन थ्री थाउजेंड। अगर आयरन का प्राइस थ्री थाउजेंड बढ़ा पर टन, केजी में बोलिए चाहे प्राइस में बोलिए। सिमिलरली अगर आयरन का प्राइस, इसको और नीचे बड़ा कर लेते हैं ग्राफ को, अगर आयरन का प्राइस वन रुपीज घट जाता है तो प्रॉफिट भी वन थाउजेंड मतलब वन रुपीज पर केजी या फिर वन थाउजेंड पर टन घट जाएगा। तो ये चार पॉइंट्स हैं, ये जो हमने अभी चार एग्जांपल्स लिए, इनको सपोज ज्वाइन करते हैं हम लोग, तो क्या होगा, ऐसी कोई लाइन बन रही होगी, ऐसी लाइन बन रही होगी। तो फ्यूचर्स कॉन्ट्रैक्ट में अंडरलाइंग प्राइस और प्रॉफिट लॉस का ग्राफ कुछ ऐसा होता है, straight line, straight line graph होता है। इसका स्लोप होता है 45 डिग्री, 45 डिग्री के एंगल पे ये स्ट्रेट लाइन ग्राफ बना रहता है। अब ये ग्राफ ध्यान से देख लीजिए, बिकॉज अभी तो इजी लग रहा है, बाद में एडवांस चीजें आएंगी तो हर जगह पे ये ग्राफ हमें प्लॉट करना ही होगा। हर जगह पे अंडरलाइंग का या फिर अंडरलाइंग का, अंडरलाइंग के प्राइस का और प्रॉफिट एंड लॉस का ग्राफ प्लॉट करना होगा, ठीक है। अब हमने आयरन का एग्जांपल लिया, सेम तरीके से हम लोग चलिए कोई स्टॉक का एग्जांपल ले लेते हैं। मान लेते हैं रिलायंस, रिलायंस है, रिलायंस का स्टॉक है, तो उसके फ्यूचर का नाम पता है क्या होगा? रिलायंस का फ्यूचर, उसका फ्यूचर का नाम कुछ ऐसा रहेगा, रिलायंस फ्यूचर। बट आगे और भी चीजें होती हैं। अब देखिए सपोज बैंक Nifty है तो उसके फ्यूचर का नाम क्या होगा? Bank Nifty future. अब इसमें एक चीज आती है, Stock Options जो होते हैं वो पता है उनका जो एक्सपायरी डेट होती है वो होती है last Thursday of the month, last Thursday. Next month से लास्ट फ्राइडे होने वाला है, फ्राइडे को एक्सपायरी हो गया। अभी तक थर्सडे होती थी, अब नेक्स्ट मंथ से फ्राइडे को होना शुरू हो जाएगी, न्यू रूल आया है। तो इस थर्सडे, अभी आज twenty nine, 25 जून है, तो इस थ-, इस 25 जून 2023 है, तो इस मंथ की एक्सपायरी डेट जो है, जो थर्सडे है, वो आ रहा है 29 जून को, 2023 को आ रहा है। तो पता है रिलायंस फ्यूचर का पूरा नाम क्या होगा? रिलायंस फ्यूचर का पूरा नाम होगा ऐसा कुछ, R E L I A N C A N C E, Reliance 29 J U N two three F U T, ऐसा कुछ नाम होगा, इतना बड़ा सा। अब Nifty बैंक Nifty में क्या होता है पता है गाइस? एवरी थर्सडे एक्सपायरी होती है, एवरी थर्सडे। कुछ दिनों बाद ये फ्राइडे को होना शुरू हो जाएगी। तो इस बार का थर्सडे जो है वो भी 29 जून को ही है। तो इसका कॉन्ट्रैक्ट का नाम पता है क्या होगा? ऐसे नाम होगा, bank Nifty N I F T Y 29 J U N twenty F U T, ऐसा इतना बड़ा नाम होगा। पिछले वाले थर्सडे को क्या डेट थी? 22 जून। तो पिछले थर्सडे वाले का नाम पता है क्या था कॉन्ट्रैक्ट का? ऐसा नाम था, सॉरी, देखिए बैंक निफ्टी में, देखिए गाइस एक चीज मैं बताना भूल गया, बैंक निफ्टी में जो फ्यूचर की एक्सपायरी होती है वो तो last Thursday of the month को ही होती है। हर चीज में फ्यूचर्स कॉन्ट्रैक्ट की तो एक्सपायरी यही होती है। ऑप्शंस कॉन्ट्रैक्ट जो होता है वो एवरी थर्सडे एक्सपायर होता है, फ्यूचर्स तो सेम ही डे एक्सपायर होता है। तो बैंक निफ्टी में ऐसा नाम रहेगा। सिमिलरली इसके बदले पता है क्या लिखा रह सकता है, कुछ कुछ ब्रोकर्स पे ऐसा लिखा रहेगा bank Nifty June FUT, क्योंकि एक ही दिन तो होती है एक्सपायरी। ऑप्शन के केस में एवरी थर्सडे होती है, ऑप्शन के केस में, फ्यूचर के केस में हमेशा लास्ट थर्सडे होती है। मैंने थोड़ा सा गलत बोल दिया था, ठीक है। तो कुछ जगह पे ये लिखा रहेगा, कुछ जगह पे लिखा रहेगा 29 जून एफयूटी, बैंक निफ्टी 29 जून एफयूटी। तो ये ब्रोकर ब्रोकर पे अलग अलग होता है, बट stock market पे एनएसई पे स्क्रिप्ट का नाम यही रहेगा, जो आपको कॉन्ट्रैक्ट नोट मिलेगा उसमें यही नाम लिखा रहेगा, तो इस नाम को ध्यान रखिए। तो अभी तक हमने फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट क्या होता है, फ्यूचर्स कॉन्ट्रैक्ट क्या होता है ये जाना, नेमिंग कन्वेंशन जाना, उनके कंपोनेंट जाने कि उनमें क्या क्या चीजें होती हैं, उनमें हम क्या क्या चीजें होती है देखिए हमने जाना ना उनके कंपोनेंट्स कि यार उसमें एक लॉट साइज होता है, उसमें एक एक्सपायरी डेट होता है, अंडरलाइंग एसेट होता है, टर्नओवर होता है, मार्जिन होता है। देन हमने ग्राफ भी देखा, and then finally naming convention देख लिया, फ्यूचर्स का पूरा थ्योरी हमने पढ़ ली, फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट की थ्योरी पढ़ी, फॉरवर्ड के बाद फ्यूचर्स कॉन्ट्रैक्ट आया क्यों, ये सब चीज पढ़ा। तो ये सारी चीजें हमने अभी तक फ्यूचर्स के बारे में पढ़ ली। अब थ्योरी वाइज आप लोगों को एकदम क्रिस्टल क्लियर होगा कि फ्यूचर्स होता क्या है। फ्यूचर खरीदने के फायदे अब हम लोग देखते हैं, फायदे देखते हैं, एडवांटेजेस। एडवांटेजेस, पहला एडवांटेज, फर्स्ट एडवांटेज, कम पैसे में ज्यादा सौदा का सौदा कर ले रहे हैं, ठीक है, कम पैसे में, कम पैसे में, में ज्यादा सौदा। This means more profit और मोर लॉस, ठीक है। इसको आप एडवांटेज कहिए चाहे डिसएडवांटेज। अब सपोज मान लेते हैं कोई आयरन का व्यापारी है, उसके पास सपोज 10 टन आयरन रखा हुआ है एंड कोविड की वजह से अचानक से शॉप बंद हो गई, अब वो बेच नहीं पा रहा है, उसको लगता है अरे यार आयरन का प्राइस नीचे जाने वाला है, तो वो क्या करेगा, एमसीएक्स पे जाके, जो मल्टी कमोडिटी एक्सचेंज है, फ्यूचर्स कॉन्ट्रैक्ट जो कमोडिटी का एक्सचेंज है, उस पे जाके क्या करेगा, आयरन का फ्यूचर सेल कर देगा।
सेल कर देगा। तो उससे क्या होगा कि उसको सेल करने करेगा, जब शॉप खुलेगी तो ये स्क्वायर ऑफ कर देगा, इस वाले कॉन्ट्रैक्ट को स्क्वायर ऑफ कर देगा और अपना असली वाला लोहा बेच देगा मार्केट में ले जाके। तो फायदा क्या हो रहा है, असली लोहा अपना वाला, अपना असली वाला लोहा बेच देगा। तो इससे फायदा क्या होगा गाइस, फायदा यह होगा कि ये क्या कर रहा है, हेजिंग कर ले रहा है फ्यूचर्स की वजह से। तो फ्यूचर्स का एडवांटेज क्या होगा, कम पैसे में ज्यादा सौदा, more profit more loss and hedging. अब देखिए जितने भी डेरिवेटिव्स बने थे, जितने भी डेरिवेटिव्स बने थे वो सब हेजिंग के लिए यूज होते हैं। बनाए तो हेजिंग के लिए गए थे, वो तो ट्रेडिंग के लिए और दुनिया भर की चीजों के लिए यूज हो रहा है, बट बनाए गए थे इसी रीजन से। तो एडवांटेजेस ऑफ फ्यूचर्स भी आप लोगों को समझ में आ गया। अब नेक्स्ट वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे कि ऑप्शंस कॉन्ट्रैक्ट क्या होता है। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग यहीं से शुरू करेंगे, तो इस वीडियो को वापस से ध्यान से देख लीजिएगा। अब इस वीडियो के एंड में पहले मैं आप लोगों के लिए कुछ क्वेश्चंस पूछता हूं, कुछ क्वेश्चंस। फर्स्ट होमवर्क के लिए, होमवर्क, ठीक है, homework. First question, suppose lot size of any contract is, मान लेते हैं 650। सपोज शेयर का प्राइस, अंडरलाइन का प्राइस जो है, अंडरलाइन का प्राइस लेट सपोज अभी चल रहा है 802 रुपीज का। लेट सपोज अंडरलाइन का प्राइस ऊपर जाता है एंड अंडरलाइन का प्राइस 802 से 822 हो जाता है। तो आप बताइए what will be the profit और लॉस, कितना होगा? ये एक क्वेश्चन है होमवर्क का। इसमें सिंपल है गाइस, बहुत ही छोटा सा चीज इसमें करना है। चलिए एक क्वेश्चन मैं करा ही देता हूँ, ये न्यूमेरिकल आपको करा देता हूँ, बहुत सिंपल सा न्यूमेरिकल है। क्या होगा, प्राइस कितना रुपीस मूव किया है, 822 माइनस 802, ठीक है, इतना रुपीस इक्वल टू 20, 20 पॉइंट्स ऊपर मूव किया है प्राइस। लॉट साइज कितनी है, 650, तो टोटल प्रॉफिट लॉस कितना होगा, 650 इंटू 20, ये कितना हो गया, 130, तेरह हजार रुपए, 13,000 का प्रॉफिट हुआ इस केस में। इसमें अब चलिए आपको होमवर्क मैं ये दे रहा हूं कि name a stock whose lot size is, is 650। ये आप बताइए कैसे देखेंगे, या आपको जेरोधा काइट या कहीं पे भी जाके देख लीजिए, ढूंढिएगा और बताइए मुझे कि कौन सा स्टॉक है। ये छोटा सा होमवर्क है गाइस, एकदम बेसिक सा होमवर्क है, इसको आप करिए। एक न्यूमेरिकल मैंने करा दिया है, ये बहुत छोटा सा होमवर्क है। जब हम लोग ऑप्शन थ्योरी भी पढ़ लेंगे तो बढ़िया बढ़िया होमवर्क हम लोग देंगे, ठीक है। स्टॉक बताइए, देखते हैं कौन कौन गेस कर पाता है। एक स्टॉक, दो स्टॉक, 10 स्टॉक, कितने स्टॉक्स हो सकते हैं, जितने नेम कर सकते हो उतने नेम करिए, बहुत ही मजा आने वाला है, ठीक है।
अगर आपको वीडियो पसंद आया तो एक कमेंट जरूर ड्रॉप कर दीजिए, और कोई भी क्वेश्चन हो तो क्वेश्चंस पूछिए, ईमेल करिए, हमारी ईमेल आईडी, हमारी ईमेल आईडी पे मेल करिए, और डेफिनेटली गाइस हमारे पेजेस को लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए। Until next time, thank you so much. जय श्री राम एंड जय हिंद।